So hi friends, welcome to BiostudywithNikhil YouTube channel. Here we learn biology in simple way. So Maharashtra state board new syllabus हम देख रहे हैं ऑफ class 11th। Okay, so biology हम देख रहे हैं class 11 का Biology। सो यहाँ पर जो है आपको Biology के रिलेटेड वीडियोस मिलती है, वो चाहे फिर बाद में 10th का साइंस हो, उसके बाद 11th का Biology, 12th का Biology and after that BSc level का Biology, ये सभी वीडियो जो है आपको इस चैनल पे मिलते हैं। तो जल्दी से चैनल को जो आप सब्सक्राइब करो एंड साथ ही साथ जो बेल आइकॉन है उसको भी हिट करो, because जब भी हम फ्यूचर में वीडियोस अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम जो है चैप्टर सेकंड जो है शुरू करने वाले हैं 11th Biology का, ओके, जिसका नाम है systematic of living organism. मतलब कि living organism को एक सिस्टम है, ओके, उसका नॉमेनक्लेचर हो, उसका बाद में ऑर्डर हो, जीनस हो, फाइलम हो, स्पेसिस हो, सो रैंक, टैक्सोनॉमी, हायरार्की, सो ये जो बेसिक टर्म है, सो इनमें उसको क्यों क्लासीफाई किया गया है, किस बेसिस पे organism का क्लासिफिकेशन हुआ है, systematic of living organism, इस चैप्टर में हमको वो पढ़ना है। ओके, सो इसका जो पार्ट फर्स्ट है इसको आज हम शुरू करने वाले हैं। और इसके पहले जो 11th है इसके हमने यहाँ पर जो है 4 चैप्टर्स ऑलरेडी अपलोड कर दिए, आप चाहें कि प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, जहाँ पर cell division, plant tissue and anatomy, okay, after that जो लिविंग वर्ल्ड जो हमारा के फर्स्ट चैप्टर है वो भी हमने अच्छे से अपलोड कर दिया है। तो यहाँ पर जो इसका पार्ट फर्स्ट है इसको स्टार्ट करते हैं। सो, इस चैप्टर में जिसका नाम है systematics of living organism, इनके अंदर हमको जो कुछ बेसिक टर्म जो है वो मालूम होनी चाहिए कि ये टर्म किसने निकाली एंड उसके बाद ये टर्म का मीनिंग क्या होता है। तो ऐसे ही कुछ टर्म्स हम देखेंगे इसमें कि जो सिस्टमेटिक है, बाद में जो है वो टैक्सोनॉमी है, उसके बाद क्लासिफिकेशन, उसके बाद टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन। सो ऐसा जो है वो सिंपल बेसिक चीजें जो है यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे systematics. Systematics is the study of kind of diversity. ये क्या है तो study of kind of diversity. Diversity बोले तो क्या, difference of organism and their comparative and evolutionary relationship. मतलब यहाँ पर देखो आप, ये एक organism है, ठीक है, ये बाद में ये दूसरा organism, तो ये दोनों organism के बीच में क्या देखना है हमको, डाइवर्सिटी बोले तो डिफरेंस देखना है। ये एक organism एंड ये एक organism, इसके अंदर जो है ये दोनों को कंपेयर करना है इसको एंड इसका डिफरेंस देखना है, ठीक है। एंड डिफरेंस देखने के बाद क्या करना है, उसका इवोल्यूशनरी हिस्ट्री। इवोल्यूशन बोले तो कि पीछे वाला, मतलब कि ये organism जो है वो कहाँ से आए उसको हम बोलेंगे evolutionary history. Okay, so evolutionary history of this organism and also evolutionary history of this organism, तो इसको हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। Okay, so comparative and evolutionary relationship ये दोनों organism की। तो organism के अंदर क्या करेंगे तो डिफरेंस देखेंगे। तो systematics is the study of kind of diversity of organism, difference in organism. So organism के अंदर का जो डिफरेंस है उसकी स्टडी करेंगे and their comparative and evolutionary relationships, इस दोनों की कंपैरेटिव में क्या रिलेशनशिप है एंड बाद में इवोल्यूशनरी जो है उसकी रिलेशनशिप क्या है। सो इसकी स्टडी करना बोले तो होता है systematics. ओके, सो क्लियर है। ये किसने दिया बाद में, जी Simpson 1961। ओके, सो किसने दिया? तो जीएम सिम्पसन ने 1961 के अंदर बताया कि सिस्टमैटिक क्या है, study of one kind of diversity of organism, मतलब कि डिफरेंस ऑर्गेनिज्म के अंदर का उसकी स्टडी करना, and their comparative and evolutionary history, मतलब कि diversity, comparative and evolutionary relationships organism के अंदर इसकी स्टडी करना बोले तो होता है सिस्टमैटिक्स। ओके, सो ये होता है सिस्टमैटिक के अंदर। और किसने दी इसको, कब किसने बताया? तो जी सिम्पसन ने बताया 1961 के अंदर। तो ये होता है सिस्टमैटिक, सिंपल बात है। ओके, सो ये हो गया हमारा सिस्टमैटिक। उसके बाद जो सेकंड है वो है यहाँ पर टैक्सोनॉमी। ठीक है, अब देखते हैं टैक्सोनॉमी बोले तो क्या होता है। Taxonomy means classification following certain rules और प्रिंसिपल। सो टैक्सोनॉमी मतलब क्या होता है? तो क्लासिफिकेशन होता है, क्लासिफिकेशन। ओके, सो क्लासिफिकेशन बोले तो क्या हो, तो किसी भी चीज अगर कोई एक दूसरे में फंसी हुई है तो उसको क्लासिफाई करना, मतलब अलग-अलग करना, उसको हम बोलते हैं क्लासिफिकेशन। मतलब कि बहुत सारे ऑर्गेनिज्म को डिफरेंट ग्रुप्स के अंदर, फाइलम्स के अंदर क्लासिफाई करना, उसको हम बोलते हैं क्लासिफिकेशन। ठीक है, तो टैक्सोनॉमी क्या है? तो ये एक टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन है। Okay, so word taxonomy comes two Greek words, मतलब कि जो ये टैक्सोनॉमी वर्ड है ना, ये दो ग्रीक वर्ड से बना है, दो ग्रीक वर्ड से इसको जो है वो अराइज हुआ है। सो फर्स्ट है टैक्सिक, उसका मीनिंग होता है अरेंजमेंट, एंड सेकंड है नॉमस, उसका मीनिंग होता है लॉ। ओके, सो मीनिंग क्या है फिर इसका? अरेंजमेंट यानी या फिर रूल, मतलब कि अरेंजमेंट करने की जो रूल होता है उसको हम बोलते हैं टैक्सोनॉमी। सो टैक्सोनॉमी को हम सिंपल क्या बोलेंगे, एक वर्ड में अगर बताना चाहते हो आप तो क्या बोलेंगे आप? अरेंजमेंट ऑफ, यहाँ पर देखो रूल, या फिर अरेंजमेंट ऑफ रूल, ओके, या फिर रूल ऑफ अरेंजमेंट, मतलब कि अरेंजमेंट करनी है तो उसको रूल जो लगेंगे ना उसको हम बोलेंगे टैक्सोनॉमी। बिकॉज जो यहाँ पर टैक्सोनॉमी वर्ड है ये दो वर्ड से बना है, एक है टैक्सिस, उसका मीनिंग होता है अरेंजमेंट, एंड सेकंड है नॉमस, उसका मीनिंग होता है रूल। मतलब कि यहाँ पर रूल फॉर दी अरेंजमेंट, मतलब कि अरेंजमेंट करने के लिए जो रूल होता है ना उसको हम बोलते हैं टैक्सोनॉमी। बहुत ही सिंपल है। Then the term taxonomy was first introduce by APD Candolle. ये साइंटिस्ट जो है उन्होंने यहाँ पर टैक्सोनॉमी जो है उसको इंट्रोड्यूस किया इस टर्म को। ओके, वो कौन से थे फिर बाद में स्विच के बॉटनिस्ट थे, मतलब कि बॉटनी की स्टडी करने वाले। ओके, सो बॉटनिस्ट बोले तो क्या, तो बॉटनी जो होता है, बॉटनी क्या है तो फिर जो बायोलॉजी होता है, बायोलॉजी हमको पता है जिसके अंदर हम living organism की स्टडी करते हैं वो हो गया बायोलॉजी। बायोलॉजी में फिर दो है, एक है बॉटनी फर्स्ट में एंड बाद में जूलॉजी। ओके, सो बाद में जूलॉजी। सो जूलॉजी जो है इसके अंदर हम ऑर्गेनिज्म की स्टडी करते हैं, एंड जो बॉटनी है उसके अंदर हम क्या करते हैं तो प्लांट्स की स्टडी करते हैं। ओके, सो प्लांट्स मतलब कि जो बायोलॉजी है वो दो पार्ट में डिवाइड हुआ है, एक है बॉटनी देन जूलॉजी। तो ये बॉटनी की स्टडी करते थे इसलिए हम इसको बॉटनी बोले तो बॉटनिस्ट बोलते हैं। ओके, स्विस बॉटनिस्ट। और इन्होंने अपना वर्क कब किया तो 1778 टू 1841। सो इसके अंदर जो है इन्होंने वर्क किया अपना।
सो ठीक है, सो ये हो गया सिंपल में टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी क्या है? तो ये क्लासिफिकेशन है वन टाइप ऑफ। एंड जो टैक्सोनॉमी है दो वर्ड से बना है, एक है टैक्सिस, सेकंड है nomos. Taxic means arrangement and nomos means होता है रूल, मतलब कि अरेंजमेंट करने के लिए जो रूल होता है उसको हम टैक्सोनॉमी बोलते हैं। And the term taxonomy was firstly introduce by APD Candolle. इन्होंने ये, ये जो टर्म है ये फर्स्टली इंट्रोड्यूस की, मतलब बताया। एंड ये जो है वो स्विस के बॉटनिस्ट है, मतलब बॉटनी की स्टडी करने वाले, और इन्होंने अपना वर्क 70, 78 से यहाँ पर 8041 तक यहाँ पर उन्होंने किया, मतलब कि टैक्सोनॉमी जो है बताया। सो ये हो गया टैक्सोनॉमी के बारे में। सो फर्स्ट में हमने पढ़ा सिस्टमैटिक, ये हो गया टैक्सोनॉमी। उसके बाद जो थर्ड है वो है यहाँ पर क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन क्या है? तो फर्स्ट में सिस्टमेटिक देख लिया हमने, उसके बाद टैक्सोनॉमी भी देख लिया, अब देखते हैं क्लासिफिकेशन। इस वीडियो के अंदर, इस पार्ट फर्स्ट के अंदर हमको ये डिटेल में जो पढ़ना है, ये सिंपल सिंपल बात है, ओके। ये डेफिनेशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्लासिफिकेशन जो है it is arrangement of organism. Classification क्या है? तो अरेंजमेंट ऑफ organism, organisms जिसके अंदर जान है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स, और group of organism, okay, distinct categories. इसके अंदर क्या है? तो कैटेगरीज अलग अलग है, according with the particular and well establish plan, मतलब कि एक particular and well establish plan जो है, प्लान होता है, जिससे क्या किया जाता है तो ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई किया जाता है। तो अगर हमारे पास ऐसे बहुत सारे अगर चीजें है, ओके, सपोज ऐसी अगर हमारे पास चीजें है, ओके, तो अगर इसको क्लासीफाई करना है तो हम किसके बेसिस पर इसको, इसको क्लासीफाई करेंगे? तो सबसे पहले एक मेरे को समझ में आ रहा है इसको जो है वो शेप के बेसिस पे। तो इस पे जो है वो थ्री शेप मिल रहे हैं हमको, एक ऐसा, उसके बाद जो है एक ट्रायंगल, उसके बाद रेक्टेंगल एंड बाद में सर्कल। मतलब कि ये थ्री चीज जो है पार्ट में वो क्लासीफाई किया हमने इस मटेरियल को, इस जो हमारे पास जो चीजें थी उनको, लेकिन किसके बेसिस पे? शेप के बेसिस पे। तो मतलब क्या, तो एनिमल को क्लासीफाई करना होगा तो कुछ ना कुछ तो होगा ना, शेप होगा, हैबिटेट होगा, या फिर वो कुछ ना कुछ जहां पर वो रहते हैं उस प्लेस से, उस तरह से उसको जो है वो क्लासीफाई किया जाएगा। मतलब कि क्या, तो ये क्या है, तो ये एक वेल इस्टेब्लिश प्लान है, पर्टिकुलर प्लान है, मतलब कि ये well establish and particular plan होता है जिससे क्या किया जाता है तो ऑर्गेनिज्म को जो है वो क्लासीफाई किया जाता है। तो it is arrangement of organism. ये हमने जैसे कि ये जो पार्टिकल है उसको अरेंजमेंट किया, वैसे ही ऑर्गेनिज्म को भी अरेंज किया जाएगा। ओके, ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म या फिर group of organism in distinct categories, मतलब डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर ये अलग कैटेगरी, ये अलग कैटेगरी एंड ये अलग category, according with the particular and well establish plan. किसके अकॉर्डिंग टू यहाँ पर particular and well establish plan, जहां पर हमने देखा था ये शेप के बेसिस पे हमने इसको क्लासीफाई किया। तो ऐसा एक प्लान होगा कि जिसके बेसिस पे एक क्राइटेरिया जो है वो रखेंगे कि इसके बेसिस पे जो है ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई किया जाएगा, उसको हम क्लासिफिकेशन बोलते हैं सिंपल वे के अंदर। ओके, उसके बाद जो है वो क्लासिफिकेशन है जो है वो based on similarities and dissimilarities among the organisms, दो बातों के ऊपर। ओके, फर्स्ट है सिमिलरिटीज, सेकंड है डिसिमिलरिटीज। सिमिलरिटी बोले तो सेम होना, दो ऑर्गेनिज्म के बीच में कौन सी बातें सेम है उसके बेसिस पे उसको क्लासीफाई किया जाएगा। उसके बाद डिसिमिलरिटी मतलब कि क्या डिफरेंट, ओके सो डिफरेंट मतलब कि हम इसको डिफरेंस बोल सकते हैं, मतलब कि दो ऑर्गेनिज्म के बीच में क्या डिफरेंस है, क्या चेंजेस है, उसके अकॉर्डिंग भी हम उसको क्लासीफाई कर सकते हैं। मतलब कि क्लासिफिकेशन दो बेसिस पे होता है, एक होता है सिमिलरिटी, उसके बाद होता है dissimilarity. Okay, so similarity and dissimilarity इसके बेसिस पे जो है वो ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई किया जाता है। सिंपल में क्लासिफिकेशन क्या है तो it is arrangement of organism या फिर group of organism. Okay, so organism के अरेंजमेंट या फिर ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म की arrangement in different categories, different categories के अंदर according to with particular well developed या फिर इस्टेब्लिश प्लान, पर्टिकुलर प्लान होगा जिसके अकॉर्डिंग जो है ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई जो है वो किया जाएगा। तो यह है फर्स्ट में क्लासिफिकेशन जो हमने यहाँ पर देखा, ठीक है। तो फर्स्ट में हमने देखा था क्लास सिस्टमेटिक, ये मैंने आपको पहले बता दिया। बाद में जो हमने टैक्सोनॉमी देखा, ये जो है ये बाद में है क्लासिफिकेशन। ओके, ये थ्री भी जो कॉन्सेप्ट है वो हमारे यहाँ पर डिटेल में हो गई। उसके बाद देखो क्लासिफिकेशन का टाइप्स। ओके, सो अब देखते हैं types of classification. So classification जो है वो थ्री टाइप का होता है, एक होता है नेचुरल, उसके बाद होता है आर्टिफिशियल एंड उसके बाद जो होता है वो होता है फाइलोजेनेटिक। मतलब कि थ्री टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन होता है। तो ये क्लासिफिकेशन के जो टाइप है वो क्यों गिरे, मतलब कि ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स है तो क्यों है, क्या इसके अंदर डिफरेंस है देखेंगे। सो, इसमें जो फर्स्ट हमारा टाइप है वो है नेचुरल, उसके बाद है आर्टिफिशियल, देन है फाइलोजेनेटिक। सो फर्स्ट में जो नेचुरल क्लासिफिकेशन का टाइप होता है इसके अंदर हम क्या देखते हैं तो it is classification which is based on objectively significant. तो ऑब्जेक्टिवली सिग्निफिकेंट मतलब क्या होता है, तो ओपन माइंड। ओके, क्या होता है, ओपन माइंड। ओपन माइंड से अगर सोचेंगे तो वैसा अगर क्लासीफाई करेंगे हम किसी ऑर्गेनिज्म को तो वो हो गया नेचुरल क्लासिफिकेशन। मतलब कि नेचुरल क्लासिफिकेशन में हम क्या करेंगे तो ओपन माइंड से सोचेंगे कि ज़्यादा कुछ इसमें देखने का नहीं है। जैसे कि आर्टिफिशियल में हमने देखा हैबिट, कलर हम देखते हैं आर्टिफिशियल के अंदर जो हमको आगे है पढ़ने, पढ़ेंगे हम इसको। लेकिन जो नेचुरल है इसमें क्या देखते हैं हम, it is the classification which is based on objectively significant. मतलब कि क्या, तो ओपन माइंड से बात, ज़्यादा कुछ बातों का ध्यान नहीं रखेंगे, सीधा इसको क्लासीफाई करेंगे। ओके, उसके बाद इसके अंदर हम क्या देखेंगे, ऑर्गेनिज्म के अंदर ऐसे चेंजेस जो कि हिडन है, ऐसी क्वालिटीज देखेंगे जो कि हिडन है। ओके, वो हो गया नेचुरल क्लासिफिकेशन के अंदर। ये ऑब्जेक्टिवली सिग्निफिकेंट से क्लासिफाई किया जाता है, मतलब ओपन माइंड से, कोई ज्यादा कुछ जो है वो ध्यान में नहीं रखा जाता। उसके बाद होता है आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन। सो ये क्या है, it is a classification that is based on a few easily observable, जो जिसको हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। वो क्या है फिर, नॉन इवोल्यूशनरी, दैट इज मतलब नॉन इवोल्यूशन मतलब कि ये इवोल्यूशन से रिलेटेड नहीं है। इवोल्यूशन मतलब कि क्या, तो पीछे वाले इसका किस ऑर्गेनिज्म से ये लिया गया है, किस ऑर्गेनिज्म से ये जनरेट ओरिजिन हुआ है, जनरेट हुआ है, वो नहीं देखा जाएगा। मतलब कि non evolutionary features such as habit. Habit बोलो तो इसकी हैबिट क्या है, ये कैसा दिखता है, कैसा रहता है। उसके बाद ये देखो कलर, हैबिट इसका कलर ये जो है इसके बेसिस पे जो क्लासिफिकेशन है उसको हम बोलते हैं artificial classification. Okay, so artificial में क्या है तो फिर ये जो है इसमें हम देखते हैं हैबिट एंड कलर।
ठीक है। एंड उसके बाद होता है फाइलोजेनेटिक, जो कि लास्ट है टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन के अंदर। So it is a classification based on common evolutionary history और डिसेंट, मतलब कि कॉमन इवोल्यूशनरी, इवोल्यूशन मतलब कि क्या होता है, जिस प्रोसेस में जो है एक ऑर्गेनिज्म जो है वो ट्रांसफर होता है, न्यू ऑर्गेनिज्म बनता है, और इस प्रोसेस को हम इवोल्यूशन बोलते हैं। जैसे ही हम ओरिजिनेट हुए हैं मंकी से, ओके, सो मंकी क्या है, हमारा इवोल्यूशनरी एंसेस्टर है, ओके, एंसेस्टर है हमारे मंकीज, तो हमारी इवोल्यूशनरी हिस्ट्री वो है। तो फिर वैसे ही ऑर्गेनिज्म कहाँ से निकल के आए हैं वो हो गया उसका इवोल्यूशनरी हिस्ट्री, वो इवोल्यूशनरी डिसेंट, और उसके बेसिस पे जो ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई किया जाएगा उसको हम बोलेंगे फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन। सो यहाँ पर जो है आप डायग्राम में देख सकते हो, ये जो है ये क्या है तो कॉमन एंसेस्टर है। बाद में देखो आप यहाँ पर दूसरा एक अर्चियोबैक्टीरिया ओरिजिन हुआ, अर्चियोबैक्टीरिया से बाद में यू बैक्टीरिया हुआ, एंड यहाँ पर फर्स्ट में हुआ बैक्टीरिया, उसके बाद हुआ अर्चियोबैक्टीरिया, यू बैक्टीरिया। लेकिन यहाँ पर जो है वो पार्ट सेम है सभी का, मतलब कि इसका कॉमन एंसेस्टर है, मतलब कि एक ही एंसेस्टर से ये तीनों भी अराइज हुए हैं। ये इसकी फाइलोजेनेटिक मतलब कि इवोल्यूशनरी हिस्ट्री है, मतलब कि ये कहाँ से ओरिजिन हुए, तो ये एक ही पार्ट से ओरिजिन हुए, मतलब इसका कॉमन एंसेस्टर है सभी का, तो इसको जो है वो एक पार्ट में डाला जाएगा, मतलब कि ये क्लासिफिकेशन करने के लिए जो है वो यूजफुल है। ओके, सो ये जो है ये टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन जिसमें कि फाइलोजेनेटिक है, आफ्टर दैट जो आर्टिफिशियल है एंड नेचुरल है, ये हो गए उसके टाइप। नेचुरल क्या है तो it is classification based on objectively significant, मतलब ओपन माइंड में ज़्यादा कुछ यहाँ पर नहीं देखा जाएगा, जो क्वालिटीज है उसको देखा जाएगा, इंटरनल क्वालिटीज जो कि हिडन क्वालिटीज होती है। आफ्टर दैट जो आर्टिफिशियल है it is classification is based on few easily observable, जिसको हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं कि क्या है, बाद में देख सकते हो उसको, जैसे कि उसका हैबिट है ऑर्गेनिज्म का या फिर कलर है, उसके बेसिस पे उसको क्लासीफाई किया जाएगा। एंड लास्ट में फाइलोजेनेटिक, फाइलोजेनी। सो ये जो फाइलोजेनी है, फाइलोजेनी मतलब होता है study of evolutionary history of organism, मतलब कि इवोल्यूशनरी हिस्ट्री, वो ऑर्गेनिज्म कहाँ से इवॉल्व हुआ है उसकी स्टडी करना, उसको हम बोलेंगे फाइलोजेनी। और ये फाइलोजेनेटिक के अंदर वही हम देखते हैं evolutionary history of an organism, मतलब कि वो ऑर्गेनिज्म कहाँ से इवॉल्व हुआ है उसके बेसिस पे हम ऑर्गेनिज्म को जो है वो क्लासीफाई करते हैं। तो वो हो गया फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन में। उसके बाद है आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन एंड देन है नेचुरल क्लासिफिकेशन, जो कि हमने देखे। नेचुरल क्लासिफिकेशन में ऑब्जेक्टिवली सिग्निफिकेंट, आर्टिफिशियल में habit and colour, and phylogenetic के अंदर इवोल्यूशनरी हिस्ट्री। तो ये हो गए तीनों भी types of classification in simple way के अंदर, इन कंपेरेटिव वे के अंदर। ओके, ठीक है। उसके बाद देखो हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है three domain of life. Three domain of life में जो है वो है देखो यहाँ पर, it is believe that the life originate on earth in its very simple form, मतलब कि जो लाइफ है वो अर्थ पे ओरिजिनेट हुए हमको पता है, लेकिन वो कैसे फॉर्म में थे, ओके सिंपल फॉर्म में। कैसे फॉर्म में, सिंपल फॉर्म, बहुत ही सिंपल फॉर्म में जो वो ओरिजिनेट हुए हैं। उसके बाद कांस्टेंट स्ट्रगल, of the early living beings. मतलब कि जो स्टार्टिंग में लिविंग बींग्स थे उन्होंने क्या किया, स्ट्रगल किया खुद को वो इन्वायरमेंट के साथ जो है वो घुल मिलाने के लिए उन्होंने क्या किया, स्ट्रगल किया। And give rise to more and more perfect forms of life. And क्या किया, तो जो सिंपल है उससे बाद में क्या मिला हमको, परफेक्ट जो है वो फॉर्म्स ऑफ लाइफ मिली, बिकॉज उन्होंने क्या किया, स्ट्रगल किया। ओके, स्टार्टिंग में जो है वो स्ट्रगल किया and give rise to more and more perfect form of life. Okay, then Carl Woese जो साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या किया, Carl Woese in 1990 propose the domain of the life to classify life forms. Okay, so life forms को जो है वो क्लासिफाई करने के लिए उन्होंने क्या किया, जो डोमेन है ये थ्री डोमेन्स को बताया। सो, कौन से three domains, they are archaea, उसके बाद है बैक्टीरिया एंड यूकैरिया। ये जो है वो थ्री डोमेन है, ठीक है। तो ये किसने दिए, कार्ल वोज़ ने दिए इन 1990 के अंदर। ये थ्री डोमेन्स उन्होंने क्यों दिए, तो लाइफ फॉर्म्स को क्लासिफाई करने के लिए, बिकॉज अर्थ पे जो लाइफ ओरिजिनेट हुई थी वो बहुत सिंपल थी, लेकिन बाद में कांस्टेंट स्ट्रगल हुआ, कंटिन्यूसली स्ट्रगल हुआ एंड एक न्यू यहाँ पर perfect, more and more perfect जो लाइफ बनी एंड उसको क्लासिफाई करने के लिए कार्ल वोज़ ने 1990 के अंदर क्या किया, तो थ्री डोमेन को प्रपोज किया। तो थ्री डोमेन कौन से है फिर, आर्चियो, बैक्टीरिया एंड यू यहाँ पर eukarya. Okay, then domain is a unit larger than kingdom, kingdom से बड़ा होता है डोमेन। सो किंगडम भी हमको आगे पढ़ना है। ओके, सो इसका टेंशन मत लो, आगे हम पढ़ेंगे किंगडम। सो किंगडम से बड़ा होता है डोमेन, यहाँ पर इतना ही आप ध्यान में रखो। In the system of classification bacteria and यहाँ पर archaea both having prokaryotic cells, ये दोनों के अंदर प्रोकैरियोटिक है, फर्स्ट इसके अंदर एंड इसके अंदर। प्रोकैरियोटिक सेल मतलब क्या, तो जिस सेल के अंदर अनडेवलप्ड न्यूक्लियस जो है वो अनडेवलप होता है, अनडेवलप्ड न्यूक्लियस। जिस सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है वो अनडेवलप है, मतलब कि ऐसा सेल होता है उसके अंदर जो न्यूक्लियस है उसके ऊपर ये मेम्ब्रेन नहीं होता है, मतलब कि ये न्यूक्लियस ऐसा होता है न्यूक्लियस, मतलब कि ऐसे सेल्स जिसके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है उसको हम अनडेवलप न्यूक्लियस बोलते हैं, उस सेल के अंदर वो अनडेवलप न्यूक्लियस होता है एंड ऐसे सेल्स को हम प्रोकैरियोटिक सेल्स बोलते हैं। ओके, सो ये आर्चियोबैक्टीरिया एंड बैक्टीरिया के अंदर क्या है, तो प्रोकैरियोटिक सेल्स है, whereas eukarya has a eukaryotic cell. और दूसरी है यूकैरियोटिक सेल। यूकैरियोटिक सेल क्या है, तो डेवलप न्यूक्लियस, जिसके अंदर न्यूक्लियस जो है पूरा का पूरा ऐसा डेवलप होता है उसको हम बोलते हैं eukaryotic cell. Okay, so prokaryotic cell की डेफिनेशन क्या करेंगे, the cells having develop nucleus is called as eukaryotic cell and prokaryotic the cells having undeveloped nucleus is called as prokaryotic cell, ठीक है। सो ये हो गया यूकैरियोटिक एंड प्रोकैरियोटिक। जो कार्ल वोज़ ने इन्होंने थ्री डोमेन्स बताए लाइफ फॉर्म को क्लासिफाई करने के लिए, archaea, bacteria and eukarya. Archaea and जो बैक्टीरिया ये जो है वो यहाँ पर क्या है, दोनों प्रोकैरियोटिक है, मतलब जिसके अंदर न्यूक्लियस डेवलप नहीं है, ऐसे सेल्स उस ऑर्गेनिज्म के अंदर होती है। एंड यूकैरिया जो होता है उसके अंदर यूकैरियोटिक सेल्स है, मतलब कि ऐसी सेल्स जिसके अंदर न्यूक्लियस पूरा का पूरा डेवलप हो।
ओके, सो ये हो गया यहाँ तक। Archaea are known as their survival in, okay, so ये उनके जो है वो सर्वाइवल से जाने जाते हैं अर्चिया। ओके, कैसे देखो, it is very in very extreme condition like high temperature, salinity, acidic condition, acidic condition, उसके बाद सैलिनिटी एंड टेम्परेचर। ये जो टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो भी चलेगा, एसिड जो है ज़्यादा होगा तो, तो भी चलेगा, सैलिनिटी अगर बढ़ गई तो भी चलेगा। मतलब कि एक्सट्रीम जो एनवायरनमेंट, एक्सट्रीम कंडीशंस में ये यहाँ पर रहती है, वो सर्वाइवल करती है वहाँ पर, जो कि उसको जाना जाता है, ओके, आर्चियो को, बिकॉज ये क्या है तो ये एक्सट्रीम एनवायरनमेंट, एक्सट्रीम कंडीशन के अंदर भी सर्वाइव करती है, ठीक है। तो ये हो गया three domains of life. Okay, so three domains of life में आपको क्या बताना है, कुछ भी नहीं। जो लाइफ है ओरिजिनेट हुई है अर्थ पे, वो पहले कैसे थी, सिंपल फॉर्म में थी। उसके बाद क्या हुआ, कांस्टेंट स्ट्रगल हुआ। बाद में क्या हुआ तो बाद में जो है more and more perfect life of forms मिला हमको, लाइफ जो है परफेक्ट कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म मिला। हालाँकि जो फर्स्ट में वो सिंपल ऑर्गेनिज्म था। जो कार्ल वूज है इन्होंने क्या किया 1990 के अंदर प्रपोज थ्री डोमेन्स, इन्होंने थ्री डोमेन्स को बताया, प्रपोज किया। एंड जो लाइफ फॉर्म्स है उसको क्लासीफाई करने के लिए कार्ल वूज ने जो 1990 के अंदर थ्री डोमेन्स को बताया, जिसमें कि फर्स्ट है यहाँ पर अर्चियो, देन बैक्टीरिया एंड यूकैरिया। उसके बाद जो अर्चियो बैक्टीरिया, ये जो है अर्चियो एंड बैक्टीरिया, ये दोनों के अंदर प्रोकैरियोटिक सेल होता है। एंड जो यूकैरिया इसके अंदर यूकैरियोटिक सेल होता है। एंड जो डोमेन होता है वो किंगडम से बड़ा होता है। ये ध्यान, ये बात जो है आप ध्यान में रखो, ये सीटी में आपको काम में आएगा। उसके बाद archaea are known as their survival in extreme condition. So three kingdom में हमारा जो फर्स्ट है वो है अर्चिया। ये कैसी है तो ये एक्सट्रीम कंडीशन में भी सर्वाइवल करती है। सो ये आपको थ्री डोमेन ऑफ लाइफ में ध्यान में रखना है। ओके, सो ये हो गया थ्री डोमेन ऑफ लाइफ। उसके बाद देखो यहाँ पर टैक्सोनॉमी, ओके, उसके बाद देखेंगे केमेटोटॉक्सोनॉमी। सो केमेटोटॉक्सोनॉमी देखेंगे फर्स्ट में, तो it is method of biological classification. ये क्या है तो ये क्या है तो method of biological classification based on similarities and differences in the structure of certain compounds present among the organism being classified. So chematotaxonomy, okay, so यहाँ पर देखो आप, ये है टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी का सीधा सीधा मतलब होता है क्लासिफिकेशन रूल, जो कि हमने पहले देखा था टैक्सोनॉमी। ओके, क्लासिफिकेशन, ठीक है, तो टैक्सोनॉमी बोले तो हो गया क्लासिफिकेशन, एंड केमो बोले तो होता है केमिकल, केमिकल मतलब कि ऐसा क्लासिफिकेशन जो केमिकल के बेस पे हो, सीधा हो गया केमिटो, केमो टैक्सोनॉमी। बहुत ही सिंपल है, ठीक है। तो बायोलॉजी बहुत सिंपल है, इसको सिर्फ आप ध्यान में रखो। So it is method of biological classification की मेथड है, ये तो हमको पता ही है। Okay, based on similarities and differences in the certain, certain chemical compounds. Okay, so यहाँ पर क्या है तो सर्टेन केमिकल कंपाउंड्स है, मतलब कि केमो मतलब केमिकल कंपाउंड, ठीक है। तो chemical compound present among the organisms being classified, मतलब केमेटोटॉक्सोनॉमी ऐसी ब्रांच है जिसके अंदर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन की एक मेथड है, जिसमें हम क्या करते हैं तो सिमिलरिटीज एंड डिफरेंस देखते हैं किसके अंदर, सर्टेन केमिकल कंपाउंड्स जो कि ऑर्गेनिज्म के अंदर होते हैं। ये हो गया केमोटैक्सोनॉमी, ठीक है। In short it is a classification based on chemical constituent of organism. Simple में शॉर्ट में बोलेंगे क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन केमिकल। ये देखो आप यहाँ पर क्लासिफिकेशन केमिकल के बेसिस पे होता है, उसको हम बोलेंगे केमोटैक्सोनॉमी शॉर्ट के अंदर। ये बड़ी वाले डिटेल में डेफिनेशन, ये शॉर्ट वाली डेफिनेशन। इसका एग्जांपल देखो, archaea cell wall is without peptidoglycan and the prokaryotes is with peptidoglycan. मतलब अर्चियो के ऊपर जो सेल वॉल होती है, ऐसी सेल होती है, यहाँ पर न्यूक्लियस होता है और इसके ऊपर सेल वॉल होती है। और जो सेल वॉल होती है, ठीक है, सेल वॉल ये जो है वो सिर्फ प्लांट के अंदर होती है, ठीक है, प्लांट के अंदर। ये एनिमल के अंदर सेल वॉल जो है वो एब्सेंट होती है, एनिमल सेल के अंदर सेल वॉल नहीं होती, जो प्लांट सेल है उसके अंदर ही सेल वॉल होती है, ठीक है। तो ये अर्चियो के अंदर जो वो सेल वॉल होती है विदाउट पेप्टिडोग्लाइकन, पेप्टिडोग्लाइकन उसके अंदर नहीं होता। एंड प्रोकैरियोटिक के अंदर क्या होता है, विथ पेप्टिडोग्लाइकन, मतलब सेल्स के अंदर जो पेप्टिडोग्लाइकन होता है। पेप्टिडोग्लाइकन क्या है सर, आप बोल रहे हैं पेप्टिडोग्लाइकन, सो पेप्टिडोग्लाइकन क्या है, तो एक केमिकल है जो कि सेल वॉल के अंदर होता है और ये उसके बेसिस पे उसको क्लासिफाई किया गया है। एंड पेप्टिडोग्लाइकन क्या है, तो केमिकल है। तो केमिकल के बेसिस पे अगर ऑर्गेनिज्म की क्लासिफिकेशन होगा, ऑर्गेनिज्म को जो क्लासीफाई अगर किया जाएगा तो उसको हम केमेटोटॉक्सोनॉमी बोलेंगे। सिंपल बात है, ओके। तो अगर ऑर्गेनिज्म को जो है वो केमिकल के बेसिस पे क्लासीफाई किया जाएगा तो उसको हम बोलेंगे केमोटैक्सोनॉमी। ओके, सो ये हो गया केमोटैक्सोनॉमी। देन उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है यहाँ पर न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी, ठीक है। तो न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी क्या है? So the system is based on quantification, quantification of character. Quantification बोले तो नंबर, कितने नंबर में जो है वो कैरेक्टर है। Okay, develop an algorithm for classification. This system was propose by Sokel and Smith in 1963। ये न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी है, मतलब कि ये नंबर के बेसिस पे है। नंबर मतलब बोले तो क्वांटिटेटिव, यहाँ पर देखो क्वांटिफिकेशन मतलब कि कैरेक्टर कितने हैं, कैरेक्टर के नंबर कितने हैं एल्गोरिदम के अंदर, मतलब कि नंबर के अंदर। एल्गोरिदम ऑफ क्लासिफिकेशन ये एक मेथड है जिसके अंदर क्या किया जाता है, तो न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी है। टैक्सोनॉमी बोले तो क्लासिफिकेशन, न्यूमेरिकल बोले तो नंबर के बेसिस पे ये क्लासिफिकेशन होता है, इसलिए हम इसको न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी बोलते हैं, ठीक है। ये किसके नंबर पे, कैरेक्टर के नंबर पे। And the system was propose by, किसने दिया इस सिस्टम को, वो दिया सोकेल एंड स्मिथ ने इन 1963 के अंदर। The system is based on quantification of character, quantification of characters, okay, and develop an algorithm. ये एल्गोरिदम डेवलप करेगा फॉर फॉर क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो ये हो गया न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी। ओके, सो ये क्या करेगा बाद में, ये डेवलप करेगा एल्गोरिदम। ओके, एल्गोरिदम बोले तो क्या, एक प्रोसेस को डेवलप करेगा, कैसे स्टेप बाय स्टेप होता है उसको, तो उसको हम बोलेंगे न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी। एंड उसको दिया सोकेल एंड स्मिथ ने 1963 के अंदर। तो यह है न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी। सिंपल जो है टर्म है, इसमें कुछ ज्यादा यहाँ पर बातें नहीं है, ठीक है। उसके बाद है फाइलोजेनी। फाइलोजेनी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन में हमने देखा था फाइलोजेनी को, यहाँ पर फिर से हम उसको देखेंगे। ये हमको जो है एलेवेंथ में पढ़ने को है।
ओके, सो फाइलोजेनी देखेंगे। It is evolutionary relationship of any organism. Evolutionary relationship, evolution बोले तो क्या होता है? इवोल्यूशन बोले तो क्या होता है? तो पहले कैसी थी लाइफ? सिंपल थी, बाद में वो कॉम्प्लेक्स लाइफ बनी। कैसी? कॉम्प्लेक्स। फर्स्ट में अर्थ पे सिंपल लाइफ थी, बाद में कॉम्प्लेक्स बन गई। ये बन गई बिकॉज ऑफ इवोल्यूशन। हम जो है वो मंकीज से ओरिजिनेट हुए, मतलब हमारा इवोल्यूशन हुआ है। और हमारी इवोल्यूशनरी हिस्ट्री अगर बोलेंगे तो हम मंकीज से जो है वो यहाँ पर क्या हुए, इवोल्यूशन हुआ है उसका हमारा। तो हमारी इवोल्यूशनरी हिस्ट्री क्या है? इवोल्यूशनरी हिस्ट्री बोले तो हम किस यहाँ पर, अ, ऑर्गेनिज्म से इवॉल्व हुए, किस ऑर्गेनिज्म से हम जनरेट हुए, वो हो गई इवोल्यूशनरी हिस्ट्री। और ये इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप क्या ब-, बताती है? ऑर्गेनिज्म कहाँ से आया है, किस यहाँ पर फाइलम से आया है, किस ऑर्गेनिज्म से इसके सिमिलर कैरेक्टर थे, वो हो गया फाइलोजेनी, ठीक है। Then it is important tool in the classification as it takes into account not merely the morphological status. यहाँ पर मॉर्फोलॉजिकल स्टेटस को नहीं देखा जाता। मॉर्फोलॉजिकल स्टेटस, मॉर्फोलॉजी बोले तो क्या? तो मॉर्फोलॉजी जो होता है वो होता है study of external character of an organism. Morphology क्या है? तो study of external character, study of external character of an organism, ठीक है। तो उसको हम क्या बोलेंगे? तो उसको हम बोलेंगे मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजिकल स्टेटस इसके अंदर नहीं होता है, okay, is not, okay, account not merely the morphological status, मतलब मॉर्फोलॉजिकल जो स्टेटस है उसको नहीं देखा जाएगा, ऊपर से ऑर्गेनिज्म कैसा है क्या है नहीं देखा जाएगा। इसमें क्या देखा जाएगा? तो इवोल्यूशनरी हिस्ट्री देखा जाएगा, मतलब कि ये ऑर्गेनिज्म कहाँ से इवॉल्व हुआ है, इसका इवोल्यूशन जो है वो ऑर्गेनिज्म का कैसे हुआ है। सो यहाँ पर जो वो ऑर्गेनिज्म कहाँ से इवॉल्व हुआ है वो देखा जाएगा, वो इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, ठीक है। And it is important tool in classification, मतलब क्लासिफिकेशन में जो वो इंपॉर्टेंट टूल है फाइलोजेनी, बहुत ही ज़्यादा काम में आती है बिकॉज इसके बेसिस पे ही हम ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई करते हैं। Okay, then whose three domains concept as well as Whittaker's five kingdom system are very good example of phylogenetic relationship. क्यों एग्जाम्पल है? बिकॉज जो वूज की थ्री डोमेन कंसेप्ट थी, उसके बाद जो विटाकर की फाइव किंगडम सिस्टम है वो हमको आगे पढ़नी है, विटाकर, विटाकर की फाइव किंगडम सिस्टम, ओके। लेकिन जो वूज की थ्री डोमेन सिस्टम है वो हमने देखा था, ये थ्री डोमेन वाली कंसेप्ट, ओके। उसमें क्या था? अर्चियो था, उसके बाद बैक्टीरिया थे एंड यूकैरिया था, वो हमने देखा था। लेकिन यहाँ पर जो है वो क्या है, तो इट इज, uh, यहाँ पर वो क्या है, तो एज वेल एज ये दोनों भी किंगडम की क्या है, तो very good example of phylogenetic relationship, because इसके अंदर जो वूज ने क्या किया, थ्री डोमेन कंसेप्ट के अंदर फाइलोजेनी मतलब इवोल्यूशनरी हिस्ट्री को ध्यान में रखा। विटाकर फाइव किंगडम सिस्टम इन्होंने भी क्या किया, इवोल्यूशनरी हिस्ट्री को जो है वो ध्यान में रखा। तो इसका मतलब क्या है, तो इन्होंने इवोल्यूशन किया किसके बेसिस पे, फाइलोजेनी के बेसिस पे, मतलब कि फाइलोजेनेटिक जो या फिर फाइलोजेनी मतलब इवोल्यूशनरी हिस्ट्री जो है वो इंपॉर्टेंट है क्लासिफिकेशन में। ये इसके बेस्ट एग्जांपल है बिकॉज इन्होंने उसको बेसिस पे वो क्लासिफाई किया है ऑर्गेनिज्म का। ये बताते हैं कि ये इवोल्यूशनरी हिस्ट्री कितनी यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये हो गया फाइलोजेनी। सो फाइलोजेनी सिंपल में क्या है, तो इवोल्यूशनरी हिस्ट्री और रिलेशनशिप ऑफ एनी ऑर्गेनिज्म, ठीक है। तो ये हो गया फाइलोजेनी।
उसके बाद जो नेक्स्ट हमको पढ़ना है वो है यहाँ पर एक क्लैडोग्राम। सो क्लैडोग्राम जो है वो किसको बोलेंगे हम देखेंगे यहाँ पर। क्लैडोग्राम क्या है तो it is a typical branching pattern. ये क्या है तो ब्रांचिंग का पैटर्न है। तो सिंपल में ये क्या है तो ब्रांचिंग का पैटर्न है, ब्रांचिंग का पैटर्न मतलब जिसमें हम क्या करते हैं तो ब्रांच जो है उसको यहाँ पर ऐड करते हैं, मतलब उसका डायग्राम बनाते हैं ब्रांच के जैसा। ओके, ब्रांच, ब्रांच पैटर्न और diagram of three domain of life is a cladogram. So ये जो थ्री डोमेन ऑफ लाइफ की जो यहाँ पर डायग्राम थी जिसमें क्या था बैक्टीरिया, अर्चिया एंड यूकैरिया, ये क्या है तो थ्री डोमेन, थ्री डोमेन है। और इसकी जो डायग्राम है उसको हम क्लैडोग्राम बोलते हैं, बिकॉज ये क्या है तो एक ब्रांचिंग का पैटर्न होता है। सो क्लैडोग्राम बोलो तो सिंपल में ब्रांचिंग का पैटर्न, उसको हम बोलेंगे क्लैडोग्राम। और ये जो वो थ्री डोमेन्स ऑफ लाइफ में हमने देखा था, ये ऐसी डायग्राम हमने देखी थी और ये डायग्राम को ही हम क्लैडोग्राम बोलते हैं। और ये क्लैडोग्राम कैसी है, ब्रांचिंग वाली डायग्राम है, इसको हम, इसलिए हम इसको क्लैडोग्राम बोलते हैं, ठीक है। ये क्या है, ये देखो आप ऐसे, तो it represent a hypothetical relationship denoting a comparison of organism and their common ancestor. ये क्या रिप्रेजेंट करता है, हाइपोथेटिकल रिलेशनशिप। हाइपोथेटिकल बोलते हो तो इमेजिनरी, मतलब कि इमेजिन करो कि ऐसा ऑर्गेनिज्म जो है वो क्रिएट हुआ है, ऐसा इसकी रिलेशनशिप है, denoting a comparison of organism and their common ancestor. ये हमको बताता है कि कॉमन एंसेस्टर है। तो सिंपल में यहाँ पर देखो आप, ये इसका सेम सभी का, मतलब कि देखो ये तीनों भी यहाँ पर ओरिजिन हुए यहाँ से, और ये तीनों जहाँ से ओरिजिन हुए उसका कलर सेम है, मतलब कि इसका कॉमन एंसेस्टर है, ठीक है। उसके बाद देखो बाद में इससे दो ऑर्गेनिज्म बने, एक बना यहाँ पर बैक्टीरिया, दूसरा बना अर्चिया। ओके, सो एक बैक्टीरिया दूसरा अर्चिया। उसके बाद अर्चिया से बाद में जो है वो इवॉल्व हुआ यूकैरिया। मतलब कि ऐसा ऑर्गेनिज्म कैसे इवॉल्व हुए हैं ये हमको बताए। क्या बताता है ये हमको, इवोल्यूशनरी जो है हाइपोथेटिकल रिलेशनशिप बताता है, comparison of organism and their common ancestor. इसके कॉमन एंसेस्टर वो बाद में कंपैरिजन के अंदर वो कहाँ से इवॉल्व हुआ है, क्या इवॉल्व हुआ है, ये एक डायग्राम के थ्रू हमको पता चलता है। ऐसी डायग्राम जिसके अंदर ब्रांचिंग का पैटर्न होता है उसको हम क्लैडोग्राम बोलते हैं। बहुत सिंपल है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्लैडोग्राम। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा पॉइंट है वो है डीएनए बारकोडिंग, ठीक है। तो डीएनए बारकोडिंग देखते हैं क्या है। So DNA barcoding is a new method for identification of any species. Identification of any species मतलब स्पेसीज को आइडेंटिफाई करने के लिए based on DNA sequence from tiny tissue. Tissue क्या है तो ग्रुप ऑफ सेल, तो सेल्स हमारे बॉडी के अंदर होती है। टिश्यू क्या है तो ग्रुप ऑफ सेल, मतलब कि बहुत सारे सेल्स एक जगह पर आए के क्या फॉर्म करेंगे, टिश्यू फॉर्म करेंगे, ठीक है। एंड ये टिश्यू जो है उसको हम लेंगे और डीएनए सीक्वेंस करेंगे। Sample of the organism under study, मतलब कि किसी भी ऑर्गेनिज्म का अगर हम टिश्यू लेंगे, छोटा सा पार्ट लेंगे उसके स्किन का, ओके, अगर उसको हम स्टडी करेंगे तो हम बता सकते हैं, क्या बता सकते हैं, आइडेंटिफिकेशन ऑफ स्पेसीज, ये स्पेसीज कौन सी है, इस स्पेसीज को जो है वो हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आइडेंटिफिकेशन ऑफ एनी स्पेसीज, उसको ही हम बार कोडिंग बोलते हैं, डीएनए बार कोडिंग, ठीक है। It helps to study newly identified species. Okay, so मतलब कि ऐसी स्पेसीज जो न्यूली आइडेंटिफाई हुई है उसकी स्टडी करने में ये हेल्पफुल है।
As well as understanding ecological and evolutionary relationship, मतलब कि इसका जो रिलेशनशिप है अंडरस्टैंडिंग कैसे इकोलॉजिकल मतलब एनवायरनमेंट के साथ, इकोलॉजिकल हो गए एनवायरनमेंट के साथ, and evolutionary relationship between living beings, मतलब कि जो लिविंग बींग्स है उसके, अ, जो है रिलेटेड इसकी इवोल्यूशनरी हिस्ट्री क्या है, इसकी इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप क्या है, कि जैसे living organism living being जो है इवॉल्व हुआ है वैसे ही ये इवॉल्व हुआ है क्या, इस स्पेसीज इवॉल्व हुई है क्या, वो हो गया evolutionary relationship. And the process of DNA barcoding include two basic steps. इसके अंदर जो वो दो बेसिक स्टेप्स होती है, कौन कौन सी है? सो यहाँ पर देखो फर्स्ट है collecting DNA barcode data of the species, मतलब कि डीएनए बारकोड डाटा जो वो कलेक्ट किया जाएगा एंड बाद में क्या किया जाएगा, match the barcode sequence of the unknown sample against the barcode library for identification. मतलब कि जो बारकोड है उसको एक जगह पर लाया जाएगा, बहुत सारे हंड्रेड थाउजेंड की जो बारकोड है उसको एक जगह पर लाया जाएगा। और ऐसी स्पेसीज मतलब कि ऐसा एनिमल जिससे हम क्या करेंगे, टिश्यू को लेंगे, क्या लेंगे, टिश्यू को, और इस ऑर्गेनिज्म की जो स्पेसीज हमको मालूम नहीं है तो बाद में इसके टिश्यू का बारकोड इस जो वन थाउजेंड हमारे पास बारकोड लाइब्रेरी है उसके अंदर के बारकोड उसको कंपेयर करेंगे और जिससे मैच होगा वो हमको बताएगा कि ये स्पेसीज कौन सी है, उसको हम बोलेंगे डीएनए बारकोडिंग। तो डीएनए बारकोडिंग किसके लिए, तो identification of newly identified species, species को आइडेंटिफाई करने के लिए, उसके understanding ecological evolutionary relationship ecology के साथ, एनवायरनमेंट के साथ, उसके बाद उसका इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप क्या है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए जो है हम डीएनए बारकोडिंग का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, तो डीएनए बारकोडिंग ऐसा होता है। सो फर्स्ट में डीएनए बारकोड को कलेक्ट किया जाता है, एक जगह पर लाया जाता है, उसको हम डीएनए यहाँ पर बारकोड लाइब्रेरी बोलते हैं। वो न्यू ऑर्गेनिज्म का टिश्यू लेके उसके बाद जो डीएनए बारकोड है उसको मैच करके देखेंगे और वो हमको पता चल जाएगा बाद में ये न्यू आइडेंटिफाइड स्पेसीज है या फिर नहीं है। उसके जो है वो बाद में अंडरस्टैंड होगा हमको इकोलॉजिकल एंड इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप। तो ये हो गया डीएनए बारकोडिंग, बहुत ही सिंपल है। ठीक है, उसके बाद जो है वो हमारा नेक्स्ट है DNA barcoding has many application. Okay, so DNA barcoding जो है इसके मेनी एप्लीकेशन है। कैसे एप्लीकेशन है देखो आप, फर्स्ट में protection of endangered species. So first में हमको है प्रोटेक्शन ऑफ एंडेंजर्ड स्पेसीज। जो एंडेंजर्ड स्पेसीज है मतलब कि ऐसी स्पेसीज जो लॉस होने वाली है, जिसके मेंबर जो है फ्यू मेंबर बचे हैं, फ्यू मेंबर, ओके, सो ऐसी स्पेसीज जिसके अंदर फ्यू मेंबर है, बहुत कम मेंबर है, वो लॉस होने की यहाँ पर कगार पे है, ऐसे स्पेसीज को हम एंडेंजर्ड स्पेसीज बोलते हैं। और इस स्पेसीज को आगे बढ़ाने के लिए हम डीएनए बारकोडिंग का इस्तेमाल करके इसके नंबर को बढ़ा सकते हैं, इसको प्रोटेक्शन कर सकते हैं। उसके बाद preservation of natural resources, natural resources को जो है प्रिजर्व करने के लिए हम जो डीएनए बारकोडिंग का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद देखो pest control in agriculture, agriculture के अंदर जो पेस्ट है, ओके, जो इंसेक्ट होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए भी हम बार-, डीएनए बारकोडिंग का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद आइडेंटिफाइंग द डिसीज वेक्टर्स, मतलब कि डिसीज को ट्रांसफर करने वाला होता है वेक्टर। वेक्टर क्या है, तो एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो कि डिसीज को एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक ट्रांसफर करवाता है ना, वो होता है वेक्टर। और इस वेक्टर को आइडेंटिफाई करने के लिए जो हम डीएनए बारकोडिंग जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद है authentication Of natural health product, मतलब कि हेल्थ प्रोडक्ट का ऑथेंटिकेशन, मतलब कि उसको देखे हो इसका कुछ साइड इफेक्ट है या नहीं है, उसको भी हम करने के लिए, उसको देखने के लिए साइड इफेक्ट, वो डीएनए बारकोडिंग का इस्तेमाल करते हैं। After that identification of medical medicinal plants, जो मेडिसिनल प्लांट्स है, ऐसे प्लांट्स जो कि मेडिसिनल यूज है जिस प्लांट्स का, ऐसे प्लांट्स को हम आइडेंटिफाई करने के लिए भी डीएनए बारकोडिंग का जो है वो इस्तेमाल करते हैं। तो ये एप्लीकेशन है किसके, डीएनए बारकोडिंग के, मतलब कि डीएनए बारकोडिंग को कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। फर्स्ट में है protection of endangered species, endangered species को प्रोटेक्ट करने के लिए, ऐसे स्पेसीज जो कि उसके फ्यू मेंबर बचे हुए हैं। उसके बाद preservation of natural resources, natural resources को प्रिजर्व करने के लिए। बाद में pest control, okay, in agriculture pest को कंट्रोल करने के लिए, बिकॉज कुछ ऐसा स्पेसीज होता है बाद में इंसेक्ट वो न्यू आ जाता है, उसको हम कैसे फिर बाद में उसको आइडेंटिफाई करेंगे, तो उसका डीएनए बारकोड लेंगे, उसको मैच करेंगे और बाद में देखेंगे इस ऑर्गेनिज्म को कैसे किल किया जाएगा। फर्स्ट में हम उसको जो उस ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई करना होगा, बाद में उस पर जो है ट्रीटमेंट देनी होगी। सो इस तरह से उसके बाद identify disease vectors, disease vector को आइडेंटिफाई करने के लिए, authentication of natural health products and identification of medicinal plants. तो ये सभी बातों में जो है वो हम क्या करते हैं, तो डीएनए बारकोडिंग का इस्तेमाल करते हैं। सो डीएनए बारकोडिंग का ये क्या है, तो एप्लीकेशन है, मतलब किसका हम कहाँ पर यूज करते हैं वो है, बाकी कुछ नहीं, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड हमको पढ़ना है वो है टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज, ठीक है। तो टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज क्या होता है, सो टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज ये क्या है, तो ये classification is not a single step process but involve hierarchy of steps. Hierarchy बोले तो ऐसा है, एक स्टेप, उसके बाद सेकंड स्टेप, उसके बाद थर्ड स्टेप, फोर्थ स्टेप, और इसको हम क्या बोलेंगे, हायरार्की बोलेंगे। एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, ओके। उसको हम जो रखते हैं ना, उसको चीज़ों के कुछ चीज़ों को हम क्या करते हैं, एक के ऊपर एक रखते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, तो हायरार्की बोलते हैं। बिकॉज क्लासिफिकेशन ये सिंगल स्टेप वाली प्रोसेस नहीं है, एक स्टेप्स में क्लासिफिकेशन नहीं होता है, इसमें डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारे स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं और इस स्टेप्स के इन्वॉल्व को मतलब कि ये नंबर को हम हायरार्की बोलते हैं। And in which each step represent a rank और कैटेगरी, और ई एक जो है प्रत्येक जो मतलब कि स्टेप्स होती है, ईच स्टेप्स एक रैंक को, एक कैटेगरी को रिप्रेजेंट करती है। Since the category is a part of overall taxonomic rearrangement, मतलब कि कैटेगरी क्या है, तो एक पार्ट है सिर्फ ओवरऑल टैक्सोनॉमिक रीअरेंजमेंट का, okay, सो ओवरऑल टैक्सोनॉमिक अरेंजमेंट का। It is called as taxonomic category and all categories together constitute a taxonomic hierarchy. मतलब कि सभी के सभी कैटेगरी से एक, एक ऊपर एक, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर, मतलब कि एक step by step, step by step क्या होता है, तो क्लासिफिकेशन होता है। और इस कैटेगरी को एक के ऊपर एक, मतलब कि इसके अगर हम क्या करेंगे, इसकी हायरार्की, उसको बोलेंगे टैक्सोनॉमिक हायरार्की, ठीक है। तो टैक्सोनॉमिक हायरार्की हमको पता चल गया।
तो टैक्सोनॉमिक कैटेगरी क्या है? Taxonomic arrangement it is called as taxonomic category. Category जो है वो ओवरऑल टैक्सोनॉमिक अरेंजमेंट है, is a part of overall taxonomic arrangement. Taxonomic बोले तो क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन करने के लिए जो अरेंजमेंट की जाती है, ठीक है, तो उसको हम बोलेंगे कैटेगरी। एंड ये कैसे हायरार्की क्या है, तो ये टैक्सोनॉमिक कैटेगरी हमको सिंपल में पता चल गया। बाद में ये देखो, and all categories together constitute a taxonomic hierarchy, मतलब कि सभी के सभी कैटेगरी ऐसे एक के ऊपर एक रखेंगे तो एक हायरार्की बनेगी, उसको बोलेंगे टैक्सोनॉमिक हायरार्की। सो सिंगल, उसके बाद है, सो यहाँ पर उसका एग्जांपल देखो, फर्स्ट में है किंगडम, उसके बाद है डिवीजन, देन है क्लास, ऑर्डर, फैमिली, जीनस, स्पेसिस। मतलब कि फर्स्ट में किंगडम होता है, बाद में डिवीजन, बाद में क्लास होता है, बाद में order, then, then family, then genus and then species. मतलब कि ये क्या है, तो are the category in hierarchical sequence, मतलब कि एक के ऊपर एक ऐसा सीक्वेंस होता है, फर्स्ट में किंगडम सबसे ऊपर एंड सबसे नीचे होता है स्पेसिस, ये हाईएस्ट कैटेगरी है किंगडम एंड लोएस्ट कैटेगरी है स्पेसिस। तो ऐसे इसको रख के उसको हम बोलेंगे ये कैटेगरीज है सभी, एंड इसकी हायरार्की बोले तो एक के ऊपर एक ऐसे रख के उसको हम बोलेंगे टैक्सोनॉमिक कैटेगरी, या फिर इसको हम बोलेंगे हायरार्कियल सीक्वेंस, ठीक है। तो ये हो गया टैक्सोनॉमिक कैटेगरी। उसके बाद देखो यहाँ पर वो है टैक्सोनॉमिक हायरार्की, टैक्सोनॉमिक कैटेगरी हमने देखा, अब देखो टैक्सोनॉमिक हायरार्की। सो हायरार्की हमने हमको बताया कि ये किंगडम, उसके बाद देखो ये फाइ डिवीजन, उसके बाद class, then sub class, then series, okay. So इस तरह से इसको हम हायरार्की बोलते हैं। टैक्सॉन क्या है? A taxonomic group of any rank in the system of classification. Taxon क्या है? तो ये टैक्सोनॉमिक ग्रुप है टैक्सॉन। यहाँ पर देखो प्लांटी, एंजियोस्पर्म, ओके, उसके बाद देखो डाइकोटिलिडॉन्स, उसके बाद है पॉलीपिटल्स, उसके बाद है थैल्मी फ्लावर, ओके। तो ये क्या है? तो ये टैक्सॉन्स है, ठीक है। ये देखो बाद में ये टैक्सॉन इसका एनिमेलिया, कॉर्डेटा, रेप्टाइल्स, ये क्या है? तो ये टैक्सॉन है। देन इसको किसने डिस्कवर किया? एच जे लैम इन 1948 के अंदर टैक्सोनॉमिक हायरार्की जो इन्होंने दी। एग्जाम्पल देखो आप, in kingdom, plant kingdom, each one of the following such, यहाँ पर देखो आप एंजियोस्पर्म, डाइकोटिलिडोनी, उसके बाद polypetal and Malvaceae represent a taxonomic group that is taxon. Taxonomic group को हम टैक्सॉन बोलेंगे और ये रिप्रेजेंट करेगा। अब इसको जो एंजियोस्पर्म है उसके अंदर बहुत सारे प्लांट्स आएंगे, ओके। सो इस तरह से जो टैक्सॉन है मतलब कि क्या, तो ये रिप्रेजेंट करता है एक ग्रुप को, टैक्सोनॉमिक ग्रुप को बोलेंगे हम टैक्सॉन। और टैक्सोनॉमिक ग्रुप मतलब बोले तो यहाँ पर देखो आप एंजियोस्पर्म, इसके अंदर बहुत सारे प्लांट्स आते हैं, तो इस तरह से उसको हम क्या बोलेंगे, तो एक टैक्सॉन बोलेंगे। ये हो गई टैक्सोनॉमिक हायरार्की। तो आज के इस वीडियो में यहाँ पर यही रुकते हैं। नेक्स्ट में हम बाद में देखेंगे यूनिट्स ऑफ क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो यूनिट्स ऑफ क्लासिफिकेशन में बाद में देखेंगे। ये हमारे बेसिक टर्म जो है यहाँ पर इस चैप्टर की पूरी की पूरी हो गई है। तो यहाँ पर अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, एंड साथ ही साथ इस वीडियो को जो है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। So thanks for watching BiostudywithNikhil YouTube channel. Please like and subscribe to our channel. Thank you so much.